दोस्तों, Rishabh Pant और Shubman Gill पर लग सकता है बैन, यानी कि बैन हो सकते हैं दोनों के दोनों। एक तरफ आप बात करें Shubman Gill की तो अभी युवा कप्तान है Gujarat Titans के, दूसरी तरफ अगर आप बात करो Rishabh Pant की तो अब वो नॉट सो युवा कप्तान है Delhi Capitals के, पूरे तरीके से वाकिफ होंगे वो IPL के रूल से, रेगुलेशन से, पर फिर भी ये गलती Rishabh Pant से हो गई, जिसकी वजह से अगर वो तीसरी बार ये मिस्टेक को यानी इस गलती को दोहराएंगे तो हो सकते हैं एक मैच के लिए बैन। और Shubman Gill के साथ भी यही बात जो है जाहिर है पूरे तरीके से, और यही बात उनके साथ भी जाती है कि अगर तीसरी बार जो है गलती दोहराते हैं तो हो सकते हैं एक मैच के लिए बैन। बाकायदा अगर आप बाकी 10 के 10 कप्तानों की बात करें तो कहीं ना कहीं वो भी अगर तीसरी बार ये गलती दोहराते हैं तो हो सकते हैं एक मैच के लिए बैन और 30 लाख रुपए का जुर्माना उनको भरना ही पड़ेगा। आप जानते हैं कि स्लो ओवर रेट का क्या रूल है, आप सब वाकिफ़ हैं और हमने इंटरनेशनल क्रिकेट में भी देखा है, इवन अगर आप बात करें डोमेस्टिक क्रिकेट में भी ये रूल को हमने हमेशा देखा है। और इवन अगर आप IPL के ही सिर्फ अगर आप इस रूल की बात करें slow over rate rule की, तो यही चीज़ है कि मान लीजिए कोई टीम अगर एक या दो ओवर पीछे चल रही होती है जो स्टिपुलेटेड टाइम दिया गया होता है, यानी कि अगर आप बात करें तो नब्बे मिनट में आपको एक इनिंग कंप्लीट करनी होती है, जो भी टीम फील्ड पर होती है यानी गेंदबाजी कर रही होती है, और जो कप्तान होता है ऑन फील्ड कप्तान, अगर आप बात करें जो टीम की बॉलिंग अभी चल रही होती है या उस टीम ने टॉस जीतकर फील्डिंग का फैसला किया होता है, या मान लीजिए सेकंड टाइम में चेज़ करते हुए सामने वाली टीम चेज़ कर रही होती है और वो फील्डिंग कर रही होती है, अगर आप उस चीज़ की बात करें तो कहीं ना कहीं ये है कि जो कप्तान होता है उसके ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटी ये होती है कि अपने गेंदबाजों को पूरे तरीके से ऐसे यूटिलाइज करे, स्ट्रेटेजाइज प्लान्स ऐसे पूरे तरीके से ये करे कि 90 मिनट में जो है इनिंग वो ख़त्म कर दे। इस 90 मिनट में ना ही डीआरएस आता है यानी कि कोई रिव्यू लिया गया वो आता है, ना ही ड्रिंक्स ब्रेक आता है, ना ही स्ट्रेटेजिक टाइम आउट आता है जो कि ढाई ढाई मिनट के दो ब्रेक होते हैं, ना ही बाकी सब चीज़ें आती हैं यानी कि कोई इंजरीज वगैरह किसी को प्लेयर हो गई तो बीच में थोड़ा सा ब्रेक आ जाता है, वो सब चीज़ें नहीं आती इस नब्बे मिनट में। इस नब्बे मिनट में आपको इनिंग्स अपनी पूरी कंप्लीट करनी होती है। और CSK वर्सेस जो डीसी मुकाबला था, Delhi Capitals ने जो 20 रन से जीत अपने नाम करी, जीत तो लिया वो मुकाबला, अपना जीत का खाता तो खोल लिया सीएसके के खिलाफ, पर लेकिन मुसीबत तो यहाँ पर कप्तान Rishabh Pant के लिए आ गई, यानी Delhi Capitals के खेमे के लिए आ गई। वो ये आ गई कि खैर Rishabh Pant ने स्लो ओवर मेंटेन करा था, एक या दो ओवर पीछे चल रहे थे और तभी आखिरी ओवर में आपको ध्यान होगा कि एक फील्डर जो है इनर सर्कल में था, यानी कि पांच फील्डर वैसे तो बाहर होते हैं पर लेकिन जब आखिरी ओवर था तो चार फील्डर बाहर थे और एक फील्डर अंदर था, यानी इनर सर्कल में पांच फील्डर थे। तो कहीं ना कहीं यही है, इसकी वजह यही है कि स्लो ओवर रेट मेंटेन चल रहा था उस वक्त, यानी कि बहुत धीमे चल रहे थे और कहीं ना कहीं उनको थोड़ा सा मेरे हिसाब से तेज़ी से अपने बॉलिंग रोटेशंस करवाने पड़ रहे थे, पर लेकिन ये हो जाता है। Shubman Gill के साथ भी यही चीज़ है, उन्होंने भी स्लो ओवर रेट मेंटेन किया था, इस वजह से उन पर भी पहली गलती के लिए उनको 12 लाख का जुर्माना भरना पड़ा था। Rishabh Pant ने भी 12 लाख का जुर्माना पहली गलती के लिए भरा, पर लेकिन दूसरी गलती अगर ऐसा करते हैं यानी कि सेकेंड टाइम इस गलती का भुगतान किसी और तरीके से होता है, यानी कि 24 लाख रुपए का जो है फाइन लगेगा और साथ ही साथ खिलाड़ियों की बात करें तो 6-6 लाख खिलाड़ियों पर लगेगा जो बाकी के खिलाड़ी हैं पर रिस्पेक्टिव टीम्स के, यानी Gujarat Titans के अगर Shubman Gill अगर ऐसा करते हैं तो Gujarat Titans के खिलाड़ियों को 6-6 लाख रुपए या 25% मैच फीस। और इवन अगर आप बात करें Delhi Capitals की तो भी उनके लिए सेम रूल है, मतलब सब टीमों के लिए सेम रूल है। इवन अगर आप बात करें तो तीसरी बार अगर ऐसी गलती होती है, स्लो ओवर रेट मेंटेन होता है, तो होगा एक मैच के लिए बैन वो कप्तान, और साथ ही साथ एक और ये चीज़ है 30% जो है फाइन उस पर लगेगा, या जो बाकी खिलाड़ी हैं उनको देने पड़ेंगे बारह-बारह लाख रुपया, या हो सकता है कि अपनी 50% मैच फीस वो दे दें। तो ये पूरे तरीके से ये रूल है दोस्तों, और कहीं ना कहीं Rishabh Pant भी अब समझ गए होंगे कि दूसरी बार इस गलती को दोहरा लें, दोहराने पर, पर लेकिन तीसरी बार इस गलती को पूरे तरीके से ना दोहराएं, क्योंकि एक तो 30 लाख रुपए का फाइन भी लगेगा और ऊपर से जो है उन पर मैच का बैन भी लग सकता है एक। तो कहीं ना कहीं Shubman Gill के साथ भी जाते हैं और अन्य जो बाकी कप्तान हैं उनके साथ भी यही चीज़ जाती है। आप अपनी राय इसके बारे में कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। फिलहाल अभी के लिए इस वीडियो में इतना।